What is a polynomial. तो डिफाइन करने से पहले देखो polynomial की जो डेफिनेशन ही है, तो अगर आप अपनी एनसीईआरटी की बुक देखते हो तो उसमें जहाँ पर ये चैप्टर खत्म हो गया बेटा, polynomial का चैप्टर जहाँ पे खत्म होता है आपकी बुक में second chapter, on that page the definition of polynomials is given. दी कहाँ होनी चाहिए? polynomial का चैप्टर में polynomial की डेफिनेशन कहाँ दी होनी चाहिए? फर्स्ट पेज पे दी होनी चाहिए। लेकिन एनसीईआरटी वालों ने लास्ट पेज पर क्यों डेफिनेशन डाली है बेटा? Why they have put the definition of on last page? Because they feel कि अगर हमें बच्चों को करेक्ट डेफिनेशन बतानी है पॉलिनॉमियल्स की तो it can be tough for the kids to understand the correct definition of polynomials. इसीलिए तो हम भी वैसे ही चलते हैं, हम एग्जाम्पल से सीखते हैं कि पॉलिनॉमियल्स क्या होते हैं। ओके, सबसे पहले हम ये पूछते हैं, देखो मैथ्स में अलग अलग ब्रांचेस हैं, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री अलग ब्रांच है, स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी एक अलग ब्रांच है, ज्योमेट्री एक अलग ब्रांच है, अलजेब्रा एक दूसरी ब्रांच होती है। Algebra is that branch in which हम ऐसी ऐसी नंबर्स को हम एक्स वाई जेड से दिखाते हैं, है ना। तो अगर मैंने कहा बेटा two x plus three y की क्या वैल्यू आएगी निकालो, और मैंने आपको बताया एक्स माइनस वन है और वाई सेवन है, तो आप बड़े आराम से निकाल लोगे, है ना। एक्स को माइनस वन लिया, वाई को सेवन लिया, तो आपके पास ये ट्वेंटी वन है ना, तो आपके पास आंसर आ गया नाइनटीन। तो मतलब algebra is a branch of mathematics in which we represent numbers. इस एक्सप्रेशन में हमने एक्स और वाई को एक्स माइनस वन है, वाई सेवन है, तो नंबर्स को हमने एक्स वाई जेड सिंबल से दिखाया। एक्स वाई जेड को बोलते हैं सिंबल्स। तो algebra is a branch of mathematics in which numbers can be shown by symbols, ये ब्रांच होती है। तो अब ये क्यों बात करें अलजेब्रा की, क्योंकि हमें पॉलिनॉमियल्स की डेफिनेशन समझनी है। तो ऐसी अलजेब्रा के बाद एक नेक्स्ट टर्म आती है algebraic expression. Now what do you mean by an algebraic expression? Expression में देखो, अगर मैं अभी जो लिखा था ये एक एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है, this is an algebraic expression, ठीक है। Two x plus three y is an algebraic expression. कितने सिंबल्स हैं बेटा इसमें? दो हैं, एक्स और वाई, ठीक है। और ये जो दोनों हैं, ठीक है, जो प्लस साइन से जुड़ी हुई हैं, इनको हम टर्म्स बोलते हैं। We call them as terms. So इसमें कितनी टर्म्स हैं? टू टर्म्स हैं। इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में टू टर्म्स हैं। कई बार यहाँ पे ऐसे भी लिखा हो सकता है, तो अभी भी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है क्योंकि इसमें एक्स वाई आए हैं। अलजेब्रा में आता है जो एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है जिसमें एक्स वाई आ जाए ना, सिंबल्स यूज हो जाए, और इसमें तीन टर्म्स हो जाएँगी। तो अगर ऐसे लिखा हुआ है बेटा, ऐसे लिखा हुआ है, अगर इस तरीके से लिखा हुआ है तो भी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन ही है। अब इसमें क्या है, इसको हम ऐसे लिख देंगे बस, यहाँ प्लस ही कर देंगे और यहाँ ऐसे कर देंगे, ठीक है। अब इसमें कितनी टर्म्स है बेटा, अब इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में कितनी टर्म्स हैं, अब इसमें फिर से तीन टर्म्स हैं। Again there are three terms in this algebraic expression, again there are three terms, ठीक है। तो अब इसके अंदर थ्री टर्म्स हैं, तो अब आप इसमें देखो जो ये फर्स्ट टर्म है, जो फर्स्ट टर्म है, फर्स्ट टर्म में टू को क्या बोलते हैं, टू को हम बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ एक्स, और इसमें y का कोफिशिएंट क्या है, माइनस थ्री, है ना, यहाँ प्लस लगा दिया। तो तीन टर्म्स है, x का कोफिशिएंट टू, y का कोफिशिएंट माइनस थ्री। किसमें है y का कोफिशिएंट माइनस थ्री, इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में y का कोफिशिएंट माइनस थ्री। और फोर क्या है, फोर को हम बोलते हैं कांस्टेंट टर्म, क्योंकि उसमें कोई भी एक्स वाई सिंबल नहीं आया, no x y are there. सबको क्लियर है, टर्म्स क्या है, कोफिशिएंट क्या है, कांस्टेंट टर्म क्या है। किसी को भी नहीं आया बीच में क्यू लिख कर भेज देना साथ में ही, कल नहीं बोलना कि सर मेरे को ना आपने कल एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन बताया था वो तो आया ही नहीं था। <laughs> हाँ हाँ हाँ, ठीक है, ऐसे नहीं। अभी आप बताओ क्यू लिख कर भेजो कि सर मुझे पता नहीं चला कि आपने ये क्या बताया। सबको पता चल गया कोफिशिएंट, ये देखना, ये तो हमने देखा हुआ है पहले। अगर मैंने ऐसे लिखा माइनस थ्री क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ वाई, है ना, और मैंने सेवन लिख दिया यहाँ पे, ये what is two, coefficient of x, what is seven, कौन बता रहा है व्हाट इज सेवन, लिख के भेजो, what is seven, write and send. हाँ, seven is constant term, term बोलना है बेटा इसमें, है ना, कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म कहेंगे, ठीक है, सिर्फ कांस्टेंट नहीं, कांस्टेंट टर्म। चलो ठीक है, बिल्कुल इजी है, कांस्टेंट टर्म। तो seven is the constant term है ओवर here. तो अब पॉलिनॉमियल्स के ऊपर तो हम अभी आएँगे, है ना, पर पहले एक बार और अच्छे से देख लेते हैं, ठीक है। देखना, अब मैं अगर ऐसे लिखता हूं तो इसमें एक ही सिंबल है, एक्स, वाई तो आया ही नहीं, है ना। इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में एक ही सिंबल है x, no y is there, only one symbol is there. वैसे तो एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में तीन सिंबल्स भी हो सकते हैं। अगर मैंने ऐसे लिखा A B C B C D plus A C D, तो इसमें तो चार सिंबल्स हैं और ये भी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है, ठीक है। लेकिन अब इसको देखो आप, इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में सिंबल कितने हैं, एक ही सिंबल है, ठीक है। तो अब इसमें लेकिन आप देखो इसमें तीन टर्म्स हैं, ठीक है, इसमें तीन टर्म्स हैं। तो जितनी भी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशंस आपके पास होती हैं, अगर हम उसको इस सर्कल में डाल दें, इस सर्कल में आप सारी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन को डाल दो तो उनमें से कुछ थोड़ी पॉलिनोमियल्स होती हैं, कुछ पॉलिनोमियल्स होती हैं। सो, मतलब all polynomials are also algebraic expressions. मैंने कहा ना डेफिनेशन तो मुश्किल है लेकिन समझना भी है क्या है। जितने भी पॉलिनोमियल्स हैं वो भी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशंस हैं, मतलब उसमें भी सिंबल्स आएँगे, टर्म्स आएँगी, ठीक है। All polynomials are algebraic expressions, but can we say all algebraic expressions are polynomials? Can we say all algebraic expressions are polynomials? क्या सारी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशंस पॉलिनोमियल्स होंगी? मैंने बताया ना एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन का एक स्मॉलर पार्ट है polynomial. कुछ ऐसी भी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन होंगी जो polynomial नहीं है, समझ में आया? तो कुछ ऐसी भी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन होंगी जो polynomial नहीं है। तो अब आपको पहले तो ये समझना है कि क्या polynomial है क्या नहीं। ये एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है, ये polynomial है या नहीं, कैसे पता चलता है? तो एक और एग्जांपल ले लेते हैं। X raise to the power minus two plus seven x raise to the power two plus nine x plus five. ये भी एक एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है। इसमें कितनी टर्म्स हैं? फोर। एक और लिख देते हैं, two root x plus seven x raise to the power three minus nine. इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में कितनी टर्म्स हैं? थ्री टर्म्स हैं। कितने अननोन्स हैं, कितने सिंबल्स हैं इसमें? इसमें कितने सिंबल्स हैं? Just one. तो इस क्लास में हमें ऐसे पॉलिनोमियल्स को ही स्टडी करना है जिनमें एक ही सिंबल होगा, एक ही सिंबल होगा। लेकिन अब मैंने यहाँ पे तीन एग्जाम्पल्स लिए हैं। किसके तीन एग्जाम्पल्स लिए हमने यहाँ पर? एल्जेब्राइक एक्सप्रेशंस के एग्जाम्पल लिए हैं। इनमें से ये polynomial नहीं है, ये polynomial नहीं है, ये polynomial है। कौन सी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन polynomial नहीं होती? बहुत इजी है, जिसमें x की पावर नेगेटिव आ जाए वो polynomial नहीं होगी। अंडर रूट x का मतलब क्या होता है बेटा? X raise to the power one by two, है ना, x raise to the power one by two. जिसमें x की पावर फ्रैक्शन में आ जाए one by two, five by two, seven by two, वो भी polynomial नहीं होती। जिसमें x की पावर होल नंबर आ जाए, होल नंबर, ये होल है कि नहीं? ये भी होल है। यहां पे x की पावर है बेटा कांस्टेंट टर्म में, है ना, देखो ये भी होल नंबर है, ठीक है। तो जिसमें x की पावर होल नंबर है वो polynomial होगी। That algebraic expression is a polynomial. बाकी ये जो कोफिशिएंट्स हैं ये कुछ भी हो सकते हैं, ये फ्रैक्शन हो सकते हैं, x की पावर फ्रैक्शन नहीं होनी चाहिए। ऐसे स्क्वायर रूट का मतलब होता है वन बाई टू। X की पावर नेगेटिव भी नहीं होनी चाहिए, It has to be non negative. तो ये सीधा इसी में ही आ जाता है होल नंबर, क्योंकि होल नंबर क्या होते हैं, 0 1 2, नेगेटिव होते हैं क्या होल नंबर? तो if we write a polynomial in x, पहली चीज, पहली चीज all algebraic expressions are not polynomials, all algebraic expressions are not polynomials, but all polynomials are algebraic expressions. जितने भी पॉलिनॉमियल्स हैं वो तो सब एल्जेब्राइक एक्सप्रेशंस हैं। तो पॉलिनॉमियल्स एक छोटी कैटेगरी होती है एल्जेब्राइक एक्सप्रेशंस की, स्मॉलर कैटेगरी, ठीक है। सारी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशंस polynomial नहीं होती, लेकिन सारे पॉलिनॉमियल्स एल्जेब्राइक एक्सप्रेशंस होते हैं, ठीक है। तो अगर मैंने ऐसे लिखा बेटा, तो ये एक एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है, इसमें कितनी टर्म्स हैं? तीन टर्म्स हैं। क्या x की पावर होल नंबर है सब जगह? यहाँ पे x की पावर 2 है, यहाँ पे x की पावर 1 है, तो क्या ये polynomial है? Is this a polynomial? Is this a polynomial? No, it is not a polynomial, because ये x को हमें न्यूमरेटर में ले जाकर ऐसे लिखना पड़ेगा तब पता चलेगा। इसको हम ऐसे लिखेंगे तब पता चलेगा, है ना। नीचे डिनोमिनेटर में नहीं रखना इसको, इसको ऊपर ले जाके लिखना है, ठीक है। तो अब इसमें x की पावर नेगेटिव आ गई, तो that is why it is not a polynomial. समझ में आया polynomial क्या है? तो फॉर्मल डेफिनेशन बताएँगे तो बहुत ही मुश्किल होगा, आपको एकदम से मुश्किल लगेगा, फिर बाद में मैं डेफिनेशन भी समझाऊँगा। तो अगर मैंने ऐसे लिखा, is this a polynomial, is this algebraic expression? अब पहली बात, ये एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन क्यों है? क्योंकि इसमें एक्स वाई जेड कोई सिंबल आ रहा है, इसलिए एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है। क्या इसमें x की पावर होल नंबर है? हाँ जी, होल नंबर है। देखो x की पावर कहीं पे नेगेटिव नहीं है, ये 5 है बेटा, ठीक है। x की पावर कहीं नेगेटिव दिख रही है इसमें? फ्रैक्शन दिख रही है ना, तो फ्रैक्शन है, ठीक है, तो और ना ही नेगेटिव है, तो ये होल नंबर, x की पावर होल नंबर है, तो ये polynomial आएगा। अब ये बताओगे मुझे, ये बताओ सब लोग, देखते हैं कौन बताता है। Two x raise to the power three by two plus two x plus six, is this an algebraic expression? Is this an algebraic expression? Yes it is, because इसमें x y z कुछ भी आया। Is it a polynomial? Is it a polynomial? Polynomial तो ये नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि x की पावर फ्रैक्शन आ गई, फ्रैक्शन है ना। लेकिन अगर मान लो ये लिखा होता two raise to the power six by two plus two x raise to the power two by two plus five, ठीक है ना, ये 4 है। आप बताओ ये polynomial है?
ये polynomial है। फोर बाई टू क्या है बेटा? फोर बाई टू तो टू है, और टू बाई टू क्या है? टू बाई टू तो वन है, है ना। और फाइव के साथ x की कौन सी पावर होती है? फाइव के साथ x की पावर होती है जीरो, तो टू भी होल नंबर है, वन भी होल नंबर है, जीरो भी होल नंबर है। First thing is you must understand what is a polynomial, then other things will come. Understood? चलो ये बताएंगे, ये एक एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है। अच्छा एक चीज देखो, आगे चलने से पहले मैं आपको बता देता हूं बेटा, ये जो एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है इसका हम नाम रख सकते हैं, आपको मालूम है? इसका नाम मैं रख देता हूं एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन ए। अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसका कुछ और नाम रख दो, बी रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी नाम रख सकते हैं। एक्स भी तो किसी नंबर के लिए स्टैंड करता है ना, एक्स भी तो किसी नंबर के लिए स्टैंड करता है, उस नंबर का नाम है। जैसे let the age of the father be x, let the sum of the money the boy spent at the fair be x. तो इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन का हम नाम लिख सकते हैं। अब क्योंकि ये एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में कौन सा सिंबल यूज हुआ है, इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में सिंबल कौन सा यूज हुआ है, एक्स, तो कई बार हम ऐसे लिखते हैं बी एक्स। तो अगर आप किसी एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन को ऐसे लिखते हो बी ब्रैकेट एक्स, तो इसका मतलब केवल ये होता है कि बी एक एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है और उसमें कौन सा सिंबल यूज हुआ है, एक्स सिंबल यूज हुआ है, ठीक है, एक्स सिंबल यूज हुआ है। तो पॉलिनोमियल्स के लिए भी यही कर सकते हैं। तो मान लो ये एक एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है बी एक्स, बी एक्स, कई बार ऐसे भी पढ़ते हैं इसको बी ऑफ एक्स, कैसे, B of x, algebraic expression का भी नाम रखा जा सकता है, ठीक है। So algebraic expression can have a name. चलो इस एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन में अगर मैं बी टू निकालूं तो कितना आएगा, B two, B two, B two मतलब x की जगह क्या रखना है हमें, x की जगह में क्या रखना है, वन, x की जगह में टू रखना है। तो बी टू की वैल्यू आ गई टू पॉइंट फाइव। मतलब एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड की जा सकती है क्या, की जा सकती है। हाँ, फाइव बाई टू भी वही है बेटा, ठीक है। तो एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करनी है, किसी भी अननोन, x क्या है इसमें, अननोन, जैसे ही हम x की वैल्यू देंगे तो आप उस अननोन की वैल्यू के लिए b की वैल्यू 2.5, b की वैल्यू 2.5 x की किस वैल्यू के लिए है, 2 के लिए, समझ में आया? B की वैल्यू 2.5 x की कौन सी वैल्यू के लिए, 2 के लिए, बिल्कुल easy. B two is equal to two point five. Okay, देखना बेटा एक बार इसको हटा ही देते हैं और फिर दोबारा से बी एक्स लिख देते हैं। आप मुझे बताओ Is b of x a polynomial? Is b of x a polynomial? Yes or no? Is b of x a polynomial? Very nice, बहुत अच्छा, बहुत ही बढ़िया, अति उत्तम, सुंदर, अति सुंदर। देखना बेटा, इसमें x की पावर वन, और मैं तो आपको फंसाने के लिए कुछ और कराया ना, ये x की पावर तो माइनस वन है, अभी तो बताया था इसको नीचे नहीं रखना है, इसको ऊपर ले जाके रखना है। अब नो नो भी आने लग गए हैं सबके, इनको तो आता था, ये पहले आंसर नहीं कर रहे थे, ठीक है ना। तो x को नीचे से ऊपर, ये मैंने जानबूझ के आपको फंसाया है, पहले मैंने बीच में और क्वेश्चन दिया, डिनोमिनेटर में रहने नहीं देना उसको, ठीक है। ज्यादा कभी कंफ्यूजन नहीं होता, लेकिन डिनोमिनेटर में कभी नहीं रखना, किसी भी टर्म में x denominator में नहीं रहना चाहिए। इसमें कितनी टर्म्स है बेटा? इसमें दो टर्म्स है ना, दोनों टर्म में से x को आप न्यूमिनेटर में रखो, फिर पता चलेगा कि ये polynomial है कि नहीं। तो ये polynomial नहीं है, हाँ एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन तो है, ये बात याद रखेंगे बेटा, every polynomial is an algebraic expression but every algebraic expression is not a polynomial. अब let qx be a polynomial, let qx be a polynomial. तो सब बच्चे एक काम करो, अपनी मर्जी से कुछ भी मन गढ़ंत polynomial लिख कर देखो, कुछ भी एक लिख कर देखो, कुछ भी बनाओ, लेकिन मतलब qx बनाना है आपको। बस क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए कि x में हो polynomial, उसमें y z ना आए, और एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन क्या हो, एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन क्या हो, वो polynomial हो, x की पावर नेगेटिव ना हो। मैं बना दूं, x की पावर नाइन करूंगा, सेवन एक्स की पावर फाइव करूंगा, नेगेटिव पावर तो मैं कर ही नहीं सकता, प्लस टू एक्स की पावर थर्टीन कर दूंगा, बस ऐसे बना दिया। ये मैंने एक polynomial बना दिया, बस ये polynomial है तो है, x की पावर नेगेटिव नहीं है, x की पावर फ्रैक्शन नहीं है। यहां पे तो कोई भी रियल नंबर हो सकता है, स्क्वायर रूट टू भी हो सकता है, स्क्वायर रूट सेवन भी हो सकता है, ठीक है, ये कोई भी रियल नंबर हो सकता है, रैशनल इरेशनल। तो ये बताओ मुझे, ठीक है, अगर रैशनल इरेशनल ये हो सकता है तो क्या ये polynomial आएगा कि नहीं? X raise to the power root two plus seven x plus nine. अगर मैं क्यू एक्स को ये लूं, is q x a polynomial और not? Is q x a polynomial और नॉट? हाँ, क्यू एक्स polynomial नहीं है, क्योंकि जो पावर है वो होल नंबर होनी चाहिए। कोफिशिएंट्स कुछ भी हो सकते हैं, कोफिशिएंट्स इरेशनल हो सकते हैं, पावर जो है वो इरेशनल नहीं हो सकती। Power has to be a, power has to be a whole number, और पावर नेगेटिव नहीं हो सकती।
पावर नेगेटिव नहीं हो सकती, ठीक है ना। ये समझ में आया बेटा सबको? पावर नेगेटिव नहीं हो सकती, पावर इरेशनल नहीं हो सकती। First thing is you identify. Okay, अब आप लोगों को बड़े और अच्छे से polynomial का मीनिंग समझ में आ गया। डेफिनेशन तो हमने नहीं बताई, एनसीईआरटी वालों ने भी नहीं बताई। अब मैं बहुत जल्दी एक डेफिनेशन लिखूँगा, समझने की कोशिश भी मत करना, लिखने की कोशिश भी मत करना, बाद में समझाऊँगा। A polynomial q in x is an algebraic expression of the form an x raised to the power n, an x raised to the power n plus an minus 1 x raised to the power n minus 1 plus so on till a x plus a0, where n is a whole number, an, an minus 1, a1, ठीक है, and so on till a1 comma a0 are real numbers. फिर से रिपीट कर रहा हूँ थोड़ी सी चेंज करके। A polynomial of degree n, a polynomial qx of degree n may be defined as an algebraic expression of the form an x raised to the power n plus an minus 1 x raised to the power n minus 1 plus so on till a1 x raised to the power 1 or x plus a0, where n is a whole number, an, an minus 1 so on till a1 a0 are real numbers. खत्म। अब मैं बोल रहा हूँ ना, याद भी करने की कोशिश मत करना, यही डेफिनेशन आपके लास्ट में दी हुई है, कल समझा दूँगा या परसों समझा दूँगा आपको, अभी ये जरूरी नहीं है समझना, अभी ये जरूरी है समझना, नहीं तो हम क्वेश्चन नहीं कर पाएँगे। Every polynomial has a degree except in those cases where it does not have a degree. हाँ हाँ, मतलब किसी भी polynomial की डिग्री कैसे निकालते हैं आपको बताता हूँ बेटा। चलो मैं आपको polynomial देता हूँ, मैंने आपको polynomial दिया ये, गेस करो बेटा इस polynomial की डिग्री कितनी आएगी। मैंने आपको polynomial दिया जो मैंने लिखा है अभी ब्लैक कलर की इंक से, इसकी डिग्री कितनी आएगी इस polynomial की? हाँ, पहली बात तो क्या है, ये polynomial ही नहीं है, तो इसकी डिग्री, पहली बात तो यह है कि देखो डिग्री तो आ सकती है, एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन की भी डिग्री आ सकती है, लेकिन ये polynomial नहीं है। थ्री बाई टू था ना वहाँ पर, क्या था? Three by two, three by two की वजह से ये polynomial नहीं है। तो चलो अब polynomial देते हैं और polynomial की डिग्री का मीनिंग समझाते हैं, ताकि आप फर्स्ट टू एक्सरसाइजेज आज खत्म कर सकें, हो जाएँगी फर्स्ट टू। चलो बेटा अब ये बहुत आसान है, two x raise to the power two plus seven x raise to the power eight plus nine x minus four. Now this is a polynomial in x. Let's call this as the polynomial q. This is a polynomial q in x. इसको कैसे पढ़ सकते हैं? This is a polynomial q in x. In x मतलब अननोन क्या है इसमें, x use हुआ है। तो qx polynomial की degree ऑफ qx क्या होती है बेटा?
इस polynomial में जो x की हाईएस्ट पावर है, हाईएस्ट पावर यहाँ तो टू है, यहाँ एट है, यहाँ कितनी है, यहाँ वन है, यहाँ कितनी है, जीरो। तो x की हाईएस्ट पावर कौन सी है, ये मिल गई, ये डिग्री है, इस polynomial की डिग्री एट आ जाएगी। बहुत ही इजी है, ठीक है। अब ये देखो आप, x to the power two plus nine x plus four, is this a polynomial or not? If this is a polynomial, then what is the degree of this polynomial? What is the degree of the polynomial? हाँ, क्योंकि इसमें x की, देखना बेटा, ये x की पावर जीरो है तो polynomial तो है ये, इसके अंदर x की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू, तो इस polynomial की डिग्री कितनी आएगी, इस polynomial की डिग्री आएगी टू, ठीक है। चलो अब मैं लिख रहा हूं ये, is this a polynomial, क्या ये polynomial है? ऐसे लिख देते हैं, is this a polynomial in x, can we say this a polynomial in x? Okay, देखना बेटा, x की पावर क्या हो सकती है, होल नंबर, इतनी देर से बोल रहा हूं, x की पावर क्या हो सकती है, होल नंबर हो सकती है, तो होल नंबर तो जीरो तो होल नंबर है, तो we can make the number real number seven a polynomial in x. आप कहोगे we can make make seven a polynomial in y also, तो होने दो, वो y में भी polynomial बन सकता है। तो any real number can be treated as a polynomial, any real number is understood और it can also be imagine to be, उसको भी हम मान सकते हैं, उसको भी हम समझ सकते हैं कि वो भी एक polynomial है, क्योंकि इसमें हम x लिखें तो x की पावर जीरो आकर ये एक polynomial बन जाएगा। तो what is the degree of the polynomial seven, इसको, इसकी डिग्री कितनी आएगी, इसकी डिग्री आ जाएगी जीरो, क्योंकि इसमें x की हाईएस्ट पावर क्या है, जीरो। तो ये बिल्कुल ही आसान है, कोई भी कॉन्स्ट, कोई भी रियल नंबर, अब मैंने बोला square root two, is square root two a polynomial? Yes, because we can write square root two like this. तो square root two is a polynomial of degree zero, ठीक है, समझ में आया? और कोई डिग्री हो सकती है स्क्वायर रूट टू की? वन हो सकती है? नहीं हो सकती, ऐसे तो हम लिख ही नहीं सकते, ऐसे ही लिख सकते हैं बस, x raise to the power zero. समझ में आया? हम स्क्वायर रूट टू को ऐसे तो नहीं लिख सकते, लिख सकते हैं क्या ऐसे? नहीं लिख सकते, क्योंकि यहाँ पे वन है और वन और एक्स नहीं सेम है, one x raise to the power zero लिखा जा सकता है। समझ में आ गया बेटा? ठीक है, ओके।
अब एक बात देखो बेटा, है ना, कई बार हम वो पढ़ते हैं ना एडिशन की प्रॉपर्टीज, तब आपको बताया था एडिशन की प्रॉपर्टीज करते समय, है ना, कि the set of, the set of integers, integers का ले लेते हैं, the set of integers is has a additive identity, है ना। एडिटिव आइडेंटिटी का मतलब अगर हम कोई भी इंटीजर लें ए, तो एक ऐसा अंक है, एक ऐसी संख्या है, जब उसको हम, एक ऐसा इंटीजर है जिसको हम ए में ऐड करेंगे तो वापस ए आएगा। तो हमने कहा था zero is the additive identity, तो जीरो का स्पेशल महत्व हो गया है ना, कि उसको हम एडिटिव आइडेंटिटी बोलते हैं। अब कुछ कुछ ऐसा ही है, क्या पॉलिनोमियल्स में भी कोई ऐसी एडिटिव आइडेंटिटी होती है? मतलब कहने का ये है, I want to straight away ask, is zero a polynomial? Is zero a polynomial? It is a polynomial. जैसे टू एक polynomial है, टू को हम कैसे लिख सकते हैं? ऐसे लिख सकते हैं, तो two is a polynomial of degree zero. तो zero can also be treated as a polynomial. In fact ये काफी इंपॉर्टेंट polynomial है क्योंकि ये एडिटिव आइडेंटिटी का काम प्ले करता है। इसको हम स्पेशल नाम से क्या बुलाते हैं? The zero polynomial. क्या बुलाते हैं? The zero polynomial. इसको बोलते हैं the zero polynomial, इसको जीरो नंबर को। The real number zero is also called as the zero polynomial, special name for it. Zero तो स्पेशल ही है, गाना भी है जीरो दिया मेरे भारत ने, ठीक है, special, zero is special in the world. Mathematician के लिए जीरो स्पेशल है, फिर किसी दिन डिस्कशन करेंगे। तो जीरो को हम ऐसे लिख सकते हैं बेटा, और जीरो को ऐसे लिखा जा सकता है, ऐसे ऐसे लिख सकते हैं, दूसरे तरीके से, पहले तरीके से लिख सकते हैं मालूम है, दूसरे से लिख सकते हैं, दूसरा भी लिख सकते हैं, क्या गलत है? क्योंकि आना तो जीरो ही है, एक्स चाहे एक करोड़ हो जाए, आएगा तो जीरो ही। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। अब आपको मैथ्स की डेफिनेशन मिल जाएगी। मैथ्स की ये डेफिनेशन होती है बेटा, मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें कुछ चीजें होती हैं, वो नंबर्स भी हो सकते हैं, ट्राइंगल, स्क्वायर, ऐसी चीजें भी हो सकती हैं, और उनमें कुछ रूल्स होते हैं, और वो जो मैथ्स के रूल्स होते हैं वो सब बच्चों के लिए एक ही आंसर देते हैं। अगर मैंने आपसे पूछा कि जीरो की डिग्री क्या है, तो अगर कोई बच्चा कहेगा जीरो है उसकी डिग्री, तो वो गलत नहीं है। अगर कोई बच्चा कहेगा उसकी डिग्री हम वन भी बना सकते हैं, तो वो भी गलत नहीं है बच्चा। अगर कोई बच्चा कहता है कि इसकी डिग्री को हम टू बना सकते हैं, वो भी बच्चा गलत नहीं बोल रहा। तो इसलिए हम, क्योंकि जीरो की डिग्री अगर हम पूछें what is the degree of zero polynomial, तो क्योंकि इसके भांति भांति के आंसर आ सकते हैं, इसलिए हम ये बोलते हैं कि जीरो polynomial की degree is not defined. Not defined क्योंकि उसका एक आंसर नहीं है निश्चित कि भैया ये आंसर है, और मैथ्स में हमेशा निश्चित आंसर होते हैं। मैथ्स सब्जेक्टिव वही है कि जिसका आंसर सबके लिए सेम निकले। Two into four can never be nine for any one, मैथ्स की डेफिनेशन में ये आता है कि सबके आंसर्स सेम आने चाहिए एक क्वेश्चन के। लेकिन अगर हमने जीरो polynomial की डिग्री पूछ ली तो इसका आंसर सबके लिए सेम नहीं आएगा। तो जीरो polynomial की डिग्री को क्या बोलते हैं? It is not defined. Why it is not defined? Because there is no fixed answer के ये देना है। ठीक है, कुछ भी ली जा सकती है इसकी डिग्री। अब कुछ भी ली जा सकती है तो इसका मतलब ये नहीं कि इसकी बहुत सारी डिग्रियां होगी, डिग्री तो एक ही होनी चाहिए, इसलिए इसकी डिग्री डिफाइंड नहीं है, निश्चित नहीं है, फिक्स नहीं है। ठीक है बेटा, ये बात ध्यान रखेंगे। चलो बहुत अच्छी बात है, काम हो रहा है, हो रहा है हमारा, फटाफट दो एक्सरसाइजेस हो जाएंगी आज आपकी, अगर आपने सारी चीजें सुन ली तो। अब मैंने लिखा बेटा ये polynomial लिखा। चलो मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बता देता हूँ। हमें पता चल गया कि सेवन एक polynomial है, it is a polynomial of degree zero. हमें पता चल गया कितनी डिग्री है इसकी, जीरो। उसके पहले हमें पता चल गया जीरो भी एक polynomial है, बट इसकी डिग्री is not defined. इस polynomial की डिग्री क्या है बेटा? इस polynomial की डिग्री, इस polynomial की डिग्री कितनी आएगी? क्योंकि इसमें x की मैक्सिमम पावर कितनी है, वन है ना, तो इसकी डिग्री आ जाएगी वन। ऐसे polynomial को जिसकी डिग्री वन है उसको लीनियर polynomial बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लीनियर polynomial. ठीक है, a polynomial whose degree is one is called as a linear polynomial. A polynomial whose degree is two is called as a quadratic polynomial. A polynomial whose degree is two, ठीक है, a polynomial whose degree is two is called as a quadratic. देखना बेटा, ये a polynomial whose degree is two is called as a quadratic polynomial. ठीक है, बहुत ही आसान है। A polynomial whose degree is three is called as a cubic polynomial. NCERT में ये तीन दिए हुए हैं। एक डिग्री का polynomial लीनियर कहलाता है, दो डिग्री का polynomial क्वाड्रेटिक कहलाता है, तीन डिग्री का polynomial क्यूबिक कहलाता है, क्यूबिक polynomial. तो ये क्यूबिक polynomial है। ठीक है, और भी होते हैं आगे, बाई क्वाड्रेटिक है ना, और आगे वाले डिग्रीज भी आती हैं, सबके नाम है, लेकिन अभी फर्स्ट डे इतना ही करो आप, तीन याद करो, ठीक है, फिर उसके बाद आगे भी बता देंगे। ये सबको समझ में आएगा बेटा, लीनियर polynomial, क्वाड्रेटिक polynomial. तो अब मान लो आपको मैं कहता हूँ okay students write down examples, तो अब मैं आपको बोलता हूँ वो वो लिखो, write a polynomial q in T which is of the degree four.
फोर डिग्री का polynomial लिखो q, write a polynomial q in t, तो मतलब वेरिएबल क्या लेना है, टी लेना है। डिग्री कितनी बनानी है इसकी, फोर, डिग्री बनानी है फोर, तो टी की पावर को फोर कर दो, यहाँ कुछ भी लिख दो, आगे टी की पावर टू कर दो, यहाँ कुछ भी लिख दो, बन गया, कुछ कांस्टेंट लगा दो, ये एक आंसर है। This is one polynomial in T with degree four. If I tell you okay r is a polynomial in y with degree two, example लिखो, write a polynomial r in y, write a polynomial, polynomial का नाम है r, symbol कौन सा है इसमें y, degree कितनी है टू, तो बना लो y raise to the power two कर दो, टू, टू जरूर होना, ये हो, जरूर होना चाहिए, सिर्फ ये भी छोड़ दें, इतना छोड़ दें तो ये करेक्ट है, y raise to the power two, ये भी polynomial है डिग्री टू का। अगर आप इसमें टू कर दोगे तो वो भी अच्छा है, अगर आप इसमें सिक्स वाई कर दोगे वो भी अच्छा है, ये कर दोगे तो वो भी ठीक है, समझ में आया? तो ये polynomial, लेकिन इसको थ्री तक नहीं ले जाना, फिर ये टू डिग्री का नहीं रहेगा, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको जब डेफिनेशन दी थी, देखना, a polynomial q in x of degree n is defined as an algebraic expression of the form a n x raised to the power n। इसमें a n इसका कोफिशिएंट है। चलो खैर ये बाद में समझेंगे, ठीक है, अभी समझ में नहीं आएगा। तो आपका पॉलिनॉमियल्स बनाने आ गए, ठीक है, आगे चलते हैं। आप बेटा एक्सरसाइज, क्योंकि फर्स्ट एक्सरसाइज में बहुत थोड़ा सा ही कुछ दिया हुआ है तो वो सारा ही आपको आ जाएगा। थोड़ा सा जो मैं आपको करा रहा हूँ वो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है। चलो अब मैं आपको एक बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन दे रहा हूँ। Find the value of, find the value of R x at x is equal to minus two. R x is two x square minus seven x plus nine. We have to find the value of R x at x is equal to minus two. करके दिखाओ बेटा। ये एक polynomial है, डिग्री टू का polynomial है, क्वाड्रेटिक polynomial है। इस polynomial की वैल्यू आपको x is equal to minus two पर फाइंड करनी है। फाइंड कर दो, कर भी दिया लोगों ने। आंसर हमें क्या फाइंड करना है, हमें क्या फाइंड करना है बेटा, ये फाइंड करना है। इधर देखो, ये करना है ना फाइंड। कैसे पढ़ते हैं इसको, how will we read this? इसको पढ़ेंगे are of minus two. क्या पढ़ेंगे? Are of minus two. पढ़ना सीखो, r of minus two. So we have to find r of minus two, अर्थात हमें x की जगह माइनस टू रखना है और polynomial की वैल्यू माइनस टू पर फाइंड करना है। Find the value of the polynomial at x is equal to minus two. तो ये तो बहुत ही आसान है, ठीक है। ये हो गया इतना और ये हो गया इतना, और ये हो गया इतना, ठीक है। तो are of माइनस टू कितना आया, थर्टी टू, ठीक है। अब अगर मैं आपको ये दे दूं तो ये मुश्किल बन जाएगा। अब मैंने आपको पूछा बेटा polynomial की वैल्यू थर्टी टू है तो x कितना होगा, समझ में नहीं आया। अगर मैंने आपको कहा कि polynomial की वैल्यू तो थर्टी टू है, अब बताओ x कितना आएगा, तो इसके बारे में एक पूरा पार्ट है दसवीं क्लास की चैप्टर बुक में, जिसको हम बोलते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, ठीक है। चलो वो भी बताएंगे आपको। आगे देखते हैं बेटा, अगर मैंने ऐसे लिखा x raise to the power twelve minus x raise to the power ten plus five, तो ये एक polynomial है। Is this a polynomial in x? Yes. What is its degree? Twelve. इसकी डिग्री कितनी है? इस polynomial की डिग्री ट्वेल्व है। तो अगर मैं कहता हूं p of टू फाइंड करो, p of टू, तो आप कर दोगे बेटा? थोड़ा सा कैलकुलेशन ज्यादा आएंगी। Two raise to the power twelve minus two raise to the power ten plus five, पर आंसर आ जाएगा। Two raise to the power ten किसी को याद है? Two raise to the power ten बड़ी ही फेमस फिगर है, two raise to the power ten, हाँ वन जीरो टू फोर, शाबाश, ठीक है। ये बड़ी फेमस फिगर है, याद रखना। कंप्यूटर्स में जब मेमोरी को मेजर करते हैं ना, तब वन जीरो टू फोर बिट्स की क्या होती है, वन जीरो टू फोर की, one zero two four bits makeup, Himansh one zero two four bits makeup, no answer, find out करना, ठीक है। वन जीरो टू फोर बिट्स कितना बनाते हैं, तो इन्होंने आंसर भी निकाल दिया, ठीक है। तो बस आप मल्टीप्लाई करो, वन जीरो टू फोर इंटू फोर, ये तो टू रेज टू पावर ट्वेल्व बन जाएगा, वन जीरो टू फोर प्लस फाइव, कर लेना बेटा आंसर बड़े आराम से आ जाएगा, one zero two four into three plus five, ठीक है। चलो ठीक है, हाँ कर देना आंसर निकाल लेना, ठीक है। थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, वन कैरी सेवन जीरो थ्री, थ्री जीरो सेवन सेवन नहीं आ रहा आंसर, है ना। फोर से मल्टीप्लाई किया क्या इसको? हाँ फोर से, फोर फोर द सिक्सटीन, ठीक है हिमांश सही आंसर है, फोर वन जीरो वन आ जाएगा। फोर जी बी रैम, क्या बात है लवन्या, आप कौन से फोन में अटके हो फोर जी बी रैम? <laughs> मैं तो सिर्फ आपसे ये पूछ रहा हूँ वन जीरो टू फोर को मैथ्स कंप्यूटर्स में कितना बोलते हैं? किलो बोलते हैं इसको कंप्यूटर्स में। साइंस में तो वन थाउजेंड किलो होता है, है ना। चलो खैर फाइंड आउट करना, कंप्यूटर की बुक्स में दिया हुआ है आपकी। आपसे मैंने पूछा one zero two four bits is equal to how much, it is one kilo bits, ठीक है। चलो वन किलो बिट्स, चलो एनीवे आगे कंप्यूटर कभी कराएंगे तब बताएंगे आपको। बेटा polynomial पता चल गया क्या होता है, उसकी डिग्री पता चल गई क्या होती है, उसकी वैल्यू कैसे फाइंड करनी है वो पता चल गया। एक चीज और बता देते हैं, चलो लिखो आप क्वेश्चन लिखो, अब ये मैं आपको लिखवा रहा हूँ, I am not writing, write down in your copies. Find the value of, find the value of the polynomial, find the value of the polynomial rx equal to Three x minus six, find the value of the polynomial rx equal to 3x minus 6 at, at x is equal to 2, at x is equal to 2, at x is equal to 2। इस polynomial की value x is equal to 2 के लिए फाइंड करनी है, ठीक है। आसान है बेटा, बिल्कुल ही आसान है। हमें कहाँ पे वैल्यू फाइंड करनी है? At x is equal to 2। Answer कितना आया? At x is equal to 2, ये तो क्या करेंगे, बना देंगे circle. <laughs> At x is equal to 2, okay. अरे पाजी इत्थे आ जाओ तुसी, ठीक है। तो find the value of the polynomial x is equal at r x is equal to minus six at x is equal to, answer is 0। सबको समझ में आया बेटा? चलो एक और करते हैं ताकि आप चीज समझ पाओ अगली। Find the value of the polynomial q x, इसकी वैल्यू निकालना बेटा आप at x is equal to 3, इसकी वैल्यू निकालो at x is equal to 3, इसकी वैल्यू निकालो at x is equal to 3। इसकी वैल्यू कितनी आ गई? इसकी वैल्यू भी 0 आ गई। कमाल है यार, 0 ही आई जा रही है। X is equal to 3 पे इसकी वैल्यू भी 0 आ गई। तो अब हम एक कंसेप्ट सीख सकते हैं। देखना बेटा इधर अगर सबने लिख लिया है बेटा, क्या हम ये आ, आप यस या नो करना मुझे, कैन वी से इन दोनों एग्जाम्पल्स को देख के क्या हम ये बोल सकते हैं कि r of 2 is 0? Can we say r of 2 is 0? Yes या no? R of 2 is 0, R two 0 आएगा? नहीं आएगा बेटा। X की जगह हमने 2 रखा इसमें, x की जगह 2 रखा तो क्या आएगा? X की जगह अगर हमने 2 रखा इसमें तो 0 आ रहा है ना, ठीक है। आर टू इज 0, तो yes at that is correct. Can we say q of 3 is 0? Can we say q of 3 is 0? वो भी ठीक है। Q of 3, x की जगह हमने 3 रखा तो 0 आ रहा है। तो इस प्रॉपर्टी की वजह से, because r of 2 is 0, that is why 2 is called as, the number 2 is called as the zero of R x. इसको हम टू को, इस नंबर टू को हम आर एक्स का ज़ीरो बोलते हैं। इसको हम बोलते हैं it is the zero of the polynomial R x. The number two is the zero of the polynomial R x. The number two is the zero of the polynomial R x. और क्योंकि क्यू थ्री ज़ीरो है, इस वजह से three is called as, three is called as the zero of Q x. Three इसका ज़ीरो है, ठीक है। तो polynomial के ज़ीरो का मतलब क्या है? polynomial के ज़ीरो का मतलब, मतलब अननोन की ऐसी वैल्यू जिसके लिए polynomial की वैल्यू कितनी बन जाए, ज़ीरो। ठीक है, लिखो आप, लिखो, देखो, by, by zero of a polynomial, by zero of a polynomial we mean, by zero of a polynomial we mean, by zero of a polynomial we mean that value of the unknown, by zero of a polynomial we mean that value of the unknown, by zero of a polynomial we mean that value of the unknown for which the value of polynomial, for which the value of polynomial becomes zero. By zero of a polynomial we mean that value of the unknown for which the value of the polynomial becomes zero. जैसे अगर मैंने ये polynomial लिया बेटा, ये polynomial लिया मैंने x square minus four x plus sixteen. अब मैंने x इस polynomial की वैल्यू चार पे फाइंड की, तो चार पे मैं इसकी वैल्यू फाइंड करूँगा तो क्या आ रहा है, तो आंसर आ रहा है सिक्सटीन। तो क्या हम कह सकते हैं कि four is a zero of this polynomial? क्या हम कह सकते हैं कि four is a zero of this polynomial? No, four is not a zero of this polynomial. अब इसकी वैल्यू हम टू पे फाइंड कर दें, अगर इसकी वैल्यू हम टू पे फाइंड कर दें तो क्या टू इसका ज़ीरो आ रहा है? टू इसका ज़ीरो आ रहा है? नहीं आ रहा, क्योंकि ये वैल्यू भी ट्वेल्व आती है, टू भी इसका ज़ीरो नहीं है। तो क्या इसका कोई ज़ीरो है? होगा, कोई ना कोई तो होगा, ठीक है। अब कहने का मतलब यह है कि ज़ीरो ऑफ अ polynomial क्या है, तो ये धीरे धीरे करेंगे सारे क्वेश्चंस। मैं तो आपको वैसे ही एग्जांपल दे रहा हूँ कि कब कोई ज़ीरो होता है और कब ज़ीरो नहीं होता। चलो मैं आपको एक सिंपल सा क्वेश्चन देता हूँ।
अभी हम आज आपकी बुक की पहली दो एक्सरसाइज आप खुद कर लेंगे घर में, पहली दो एक्सरसाइजेस और उनके एग्जाम्पल्स सबने करने हैं बेटा, और मुझे क्लिक करके भेजना है। जो नहीं भेजेगा तो फिर देखो, फिर मेरे को उसके पेरेंट्स को रिपोर्ट करना पड़ेगा। You have to send your clicks, please do all the questions and send me the clicks of, क्या है, सिंपल क्लियर कट बता रहा हूँ, first two exercise of the polynomial chapter आप सारा कर लोगे, कुछ भी नहीं मुश्किल है उसमें। पहली दो एक्सरसाइज देखना आप क्या दिया हुआ है उसमें, दिया ही कुछ नहीं है पहली दो एक्सरसाइज में। बस एक मिनट का काम रह गया हमारा। ये देखो, ये आपका पॉलिनोमियल्स का पार्ट है और पहली दो एक्सरसाइज में कुछ दिया ही नहीं है, बहुत चार चार पांच पांच क्वेश्चन की एक्सरसाइज है, तभी मैं कह रहा हूँ एग्जाम्पल्स भी करने हैं ये सब, है ना, सारे बड़े आराम से हो जाएंगे। आपको डिग्री निकालनी है बस, ठीक है, क्वाड्रेटिक क्यूबिक बताना है, दूसरी एक्सरसाइज भी हो जाएगी, बहुत ही सिंपल है। ये दो एक्सरसाइजेस के सारे क्वेश्चंस ट्राई करके अभी रात को बैठ के क्लिक करके मुझे कल Solutions भेज, आज कल सुबह बारह बजे का टाइम रख लेते हैं, कल सुबह बारह बजे तक सब, क्योंकि बेटा आप, आप ऐसा करो रात को आप ग्यारह बजे तक का टाइम रखो, सुबह पे तक तो भूल जाएंगे सब लोग, खाना खा के रात को ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक मुझे सब लोगों को भेजने हैं, हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं, कुछ भी मुश्किल नहीं है, ठीक है, कल तक तो भूल जाएंगे। मैं बेटा आपकी क्लास मॉर्निंग में ही करना चाहता हूँ, लेकिन बच्चों के स्कूल का कुछ रूटीन है, इस वजह से नहीं कर पा रहा हूँ। मॉर्निंग में क्या है, फिर आप मेरे को इवनिंग तक काम करके भेज सकते हैं। चलो अभी फाइंड आउट करेंगे किसका रूटीन है। एक सिंपल सा टास्क कर दें बेटा, लिखना question, find the zero of, चलो मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ। अगर कोई भी polynomial है क्यू एक्स, उसके कितने जीरोस हो सकते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं बेटा, अब हमने आपको एक एग्जांपल दिया था थोड़ी देर पहले, मैंने आपको ये एग्जांपल दिया था, मैंने कहा था कि x is equal to पे थ्री पे इसकी वैल्यू निकालो, तो आपने निकाला था three square minus five into three plus six, तो ये सिक्स हो गया, ये नाइन हो गया, फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन zero आ गया। अब आप x is equal to two पर भी इसकी वैल्यू निकालो, इसकी x की x is equal to two पर वैल्यू निकालो, निकालना क्या आया, four plus six ten, ten minus ten zero. मतलब इस polynomial की, ये अगर polynomial है क्यू एक्स, तो इस polynomial के दो जीरोस तो हमें मिल गए, एक थ्री भी इसका जीरो है, टू भी इसका जीरो है, और कितने जीरोस आएंगे इसके। तो एक थ्योरम होती है, एक रूल होता है जो हमें ये कहता है कि अगर polynomial की डिग्री, अगर polynomial की डिग्री दो है तो उसके दो से ज्यादा जीरोस नहीं हो सकते। A polynomial, a polynomial of degree n can have maximum how many zeros? It can have n zeros only. ज्यादा से ज्यादा उसके n zeros हो सकते हैं, कम। अच्छा, इसके ज्यादा से ज्यादा दो जीरोस हो सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि इसके दो जीरोस पक्का आएँगे, हो सकता है इसके एक ही जीरो आए। ऐसा भी हो सकता है इसका कोई भी real number, no real zeros, no real number zeros, ऐसा भी हो सकता है इसका एक भी जीरो ना आए। लेकिन अगर क्वाड्रेटिक polynomial है तो उसके दो से ज्यादा जीरोस नहीं आ सकते, दो से कम तो आ सकते हैं। ठीक ना बेटा, ये आपके पास एक क्वाड्रेटिक polynomial है। क्वाड्रेटिक polynomial लेने के लिए एक शर्त है कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर हर क्वाड्रेटिक polynomial इस फॉर्म का होगा। हर क्वाड्रेटिक polynomial में x की पावर टू, x की पावर वन और x की पावर जीरो आएगी। हाँ, अब देखो, अगर मैं इस क्वाड्रेटिक polynomial में अगर मैं a को जीरो कर दूं, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है, a, coefficient of x square क्या है इसमें, a। तो अगर मैं a को जीरो कर दूं फिर तो ये क्वाड्रेटिक polynomial रहेगा ही नहीं ना, है ना। तब सपोज मैंने b को सेवन कर दिया, c को नाइन कर दिया और a को जीरो कर दिया, तो ये क्या बन गया, ये तो लीनियर polynomial बन गया। तो क्वाड्रेटिक polynomial में क्या शर्त है कि a zero नहीं होना चाहिए। और लीनियर polynomial इसमें क्या शर्त है, इसमें भी a zero नहीं होना चाहिए, तभी ये लीनियर polynomial बनेगा। तो लीनियर पॉलिनोमियल्स ऐसे होते हैं क्वाड्रेटिक। तो अब मैं इसमें देखो, अगर मैं a को सेवन कर दूं और b को जीरो कर दूं तो क्या ये लीनियर polynomial आएगा? Is this a linear polynomial? Yes, it is a linear polynomial. अगर मैं इसमें a को माइनस टू ले लूं और b को फाइव ले लूं और c को माइनस थ्री बाई टू ले लूं तो ये क्या आएगा? ये क्वाड्रेटिक polynomial है। तो ये याद रखोगे, every quadratic polynomial is of the form, eyes close करके बोलो, every quadratic polynomial is of the form a x square plus b x plus c. Every quadratic polynomial is of the form a x square plus b x plus c with a not equal to zero. ये लगाना जरूरी है। Every quadratic polynomial is of the form ax square plus bx plus c with a not equal to zero. Every linear polynomial is of the form ax plus b with a is not equal to zero. क्योंकि अगर a zero हो गया तो ये लीनियर polynomial नहीं रहेगा, a zero नहीं होना चाहिए। चलो ठीक है, ये आपको पता चल गया। अब आज आपके लिए बहुत ही सिंपल एक, एक क्वेश्चन रह गया है, उसके बाद आप अपनी एक्सरसाइज ट्राई कर सकते हो। देखना बेटा, तो अब आपको पता चल गया कि अगर कोई लीनियर polynomial है, इसके कितने जीरोज आ सकते हैं?
इसका सिर्फ एक ही जीरो आ सकता है, क्योंकि अभी हमने थ्योरम पढ़ी ना कि अगर polynomial की जितनी डिग्री है उसके ज्यादा से ज्यादा उतने ही जीरोस आएंगे, ठीक है। और अगर कोई क्वाड्रेटिक polynomial है, इसके कितने जीरोस आ सकते हैं? इसके, इसके ज्यादा से ज्यादा दो जीरोस आ सकते हैं। दो ऐसे नंबर्स हो सकते हैं जिसके लिए इसकी वैल्यू जीरो आएगी। क्यूबिक polynomial के कितने जीरोस आ सकते हैं? तीन आ सकते हैं, ठीक है। दो भी आ सकते हैं, एक भी आ सकता है और जीरो भी आ सकते हैं, लेकिन तीन से ज्यादा नहीं आ सकते। मैंने आपको ये बताया कि अगर किसी polynomial की डिग्री थ्री है तो उसके ज्यादा से ज्यादा तीन जीरोस आएंगे, कम कम भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, एक भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन लीनियर polynomial के तो एक ही जीरो आएगा। तो अगर आपको कोई भी लीनियर polynomial दिया हुआ है, मान लो आपको ये polynomial दिया हुआ है z, z is a polynomial in x, आपको कहा है इसका जीरो फाइंड करो, फाइंड जीरो ऑफ, क्या करेंगे बेटा इसका जीरो फाइंड करने के लिए क्या करना है? कुछ नहीं करना, रफ वर्क में जाओ, इसको जीरो के बराबर पुट कर दो। जीरो के बराबर पुट करने के बाद x की वैल्यू निकाल लो, जो x की वैल्यू आएगी वही इसका जीरो होता है, is the zero of z x. क्यों है ये जीरो? वेरीफाई करके दिखा दो। वेरीफाई कैसे करेंगे? X की जगह हम माइनस सेवन बाई फोर रख देंगे, x की जगह हम माइनस सेवन बाई फोर रख देंगे तो क्या होगा? क्या होगा? X की जगह माइनस सेवन बाई फोर रखने से z की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Z की वैल्यू आएगी जीरो। इसका मतलब माइनस सेवन बाई फोर क्या है? जीरो ऑफ जेड एक्स, ठीक है। डेसिमल में फाइंड करने की जरूरत नहीं है बेटा इसमें, ठीक है ना, या तो मिक्स फ्रैक्शन में लिख दो या ऐसे फ्रैक्शन में लिख दो, डेसिमल नहीं करना। तो किसी भी रियल polynomial का जीरो फाइंड करना बहुत ही इजी है। फिर आपको क्यूबिक और क्वाड्रेटिक का भी सिखाएंगे, आज रियल का, आज लीनियर का करना है। तो अगर मैंने लिखा टू एक्स माइनस नाइन, इस polynomial का जीरो क्या आएगा? कुछ नहीं करना, रफ वर्क में टू एक्स माइनस नाइन को जीरो किया और x की वैल्यू निकाल ली, तो इसका जीरो क्या आएगा? Nine by two is a zero of two x minus nine. सबको आ गया बेटा समझ में? किसी को भी नहीं आया तो अभी पूछेंगे, अभी पूछना है, कल के ऊपर नहीं छोड़ना।